हेलो एवरीवन, आज की video में हमारा topic है Pyramid. Pyramid kya Hota Hai, उसके कौन-कौन से मेजर पॉइंट्स हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो video शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। video को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं कि Pyramid होता क्या है। तो सबसे पहले जो Pyramid है वो हमारा एक थ्री डायमेंशनल शेप है, यानी एक ऐसी ठोस आकृति जिसका जो बेस है वो एक पॉलीगन होगा। एक थ्री डी शेप जिसका जो बेस है वो पॉलीगन होगा। पॉलीगन मीन्स या तो वो ट्रायंगल होगा या वो रेक्टेंगल होगा या वो स्क्वायर होगा, इस तरह की कोई भी शेप होगी तो उसका बेस होगा। अब जो उसका बेस है उसके ऊपर ही उसका नाम डिपेंड करता है, यानी अगर वो एक स्क्वायर है, उसका बेस अगर एक स्क्वायर है तो हम उसे बोलते हैं Square Pyramid. अगर उसका बेस ट्रायंगल है तो हम उसे बोलते हैं Triangular Pyramid. अगर वो हेक्सागन है तो उसे बोलेंगे हेक्सागन Pyramid. यानी जो भी उसके बेस की शेप होगी उसी के अकॉर्डिंग उसका नाम होगा। अब जित जो उसका बेस होगा, मान लो अगर उसका बेस स्क्वायर है तो उसके जो बेस है उसकी कितनी साइड्स है, चार। अगर चार साइड्स हैं तो जो उसके बाकी के फेसेस होंगे वो चार होंगे। बेस से अलग जो उसके बाकी फेसेस होंगे वो चार होंगे। अगर बेस है ट्रायंगल तो जो उसका बे, ये बेस है ट्रायंगल, इसकी जितनी साइड्स, इसकी साइड्स होती है थ्री, तो उसके जो बाकी के लेटरल फेसेस होंगे वो भी थ्री होंगे। यानी जो बेस की बेस है उसके ऊपर ही उसका नाम डिपेंड करता है क्या होगा, और उसके अकॉर्डिंग ही उसके बाकी के लेटरल फेसेस होंगे। अब हम बात करते हैं कि उसके लेटरल फेसेस जो होंगे उनकी शेप कैसी होगी। मान लीजिए ये एक स्क्वायर है और ये, ये एक रेक्टेंगल है, ये बेस है किसी Pyramid का, जो इसके बाकी के फेसेस होंगे वो आइसोसेलेस ट्रायंगल बनेंगी इस तरह से। और जब हम इसको बंद करेंगे, यानी जब ये हम इसको देखेंगे थ्री डी शेप में, तो वो एक पॉइंट पर जाके मिल जाएंगे, जो जो Pyramid है उसकी चोटी होगी। जैसे ये है हमारे पास, अगर हम इसको ओपन करें इस तरह से तो ये एक Pyramid है जिसका बेस स्क्वायर है और जो बाकी के फेसेस है वो आइसोसेलेस ट्रायंगल है। इसकी ये जो ट्रायंगल के साइड्स है ये इक्वल होंगी। अब जब हम इसको इस तरह से मिलाते हैं तो ये एक पॉइंट पर जाके मिल जाएंगे और यहाँ पे हमें एक पॉइंट मिलेगा, एक कॉर्नर मिलेगा जिसपे इसके साथ जिस ट्रायंगल के जो एक कॉर्नर है वो मिल गए। तो ये होती है Pyramid की चोटी, यानी जहाँ पे ये सारे ट्रायंगल आपस में मिल रहे हैं। तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट मिलता है इनका मिलने के बाद सारे ट्रायंगल बेसिस के। तो जो इसके बाकी के फेसेस हुए वो क्या हुए, आइसोसेलेस ट्रायंगल। अब हम बात करते हैं कि जो Pyramid है उसकी height क्या होगी, क्योंकि अगर हमें उसकी height, लेटरल surface area पता होगा, उसकी तिर्यक ऊंचाई पता होगी, यानी हमें उसकी स्लांट हाइट पता होगी, तभी हम उसका volume और surface area निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसकी height क्या होगी। अब देखिए, हमने देखा कि जो Pyramid है इसके जो ट्रायंगुलर बेस बेस है, ये फेस है, यहाँ पे एक पॉइंट पर मिल गए। अब जो ये पॉइंट पर यहाँ पे ये मिले, यहाँ से मान लीजिए अब इनको देखिए यहाँ पे मिले ये एक पॉइंट पे, अब यहाँ से इस बेस पे, यानी जो ये बेस है सर, स्क्वायर बेस है, इसका जो मिड पॉइंट है, यहाँ से जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे और वो परपेंडिकुलर इस पॉइंट पर आके मिलेगा जहाँ पे सब मिल रहे थे, तो यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी अगर हम इस तरह से कोई परपेंडिकुलर ड्रॉ करें इस पॉइंट से और जहाँ पे ये ट्रायंगल, जो ट्रायंगल बेस है ये मिल रहे हैं, तो वो इसकी हाइट होगी। यानी इसकी चोटी से इसके बेस के मिड पॉइंट पर जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जाता है वो Pyramid की हाइट होगी। अब इसका जो ये बेस है इसका मिड पॉइंट कैसे आएगा, इसके जो डायगोनल्स होंगे वो एक पॉइंट पर मिल जाएंगे, यहाँ पे हमें इसका मिड पॉइंट मिल जाएगा, यहाँ से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे और ये जो ट्रायंगुलर फेस है इसके वहाँ पे ये मिलेंगे और वहाँ से हमें इसकी हाइट मिलेगी। तो ये होती है height of Pyramid. नेक्स्ट आता है कि इसकी जो स्लांट हाइट है वो क्या होगी। देखिए इसकी जो स्लांट हाइट है, ये इसका फेस है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, सारी ट्रायंगल सेम होंगी। अब जो इसका बेस है, इस साइड का मिड पॉइंट जो होगा यहाँ पर, और इस पॉइंट से जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे इस तरह से, तो ये जो हाइट आएगी, ये जो हमारी लेंथ आएगी, ये होगी इसकी लेटरल हाइट यानी स्लांट हाइट, यानी तिर्यक ऊंचाई। तो स्लांट हाइट क्या होगी, स्लांट हाइट होगी जो लेटरल फेस, फेस है ट्रायंगल, उस यानी चोटी से साइड पर जो हम परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं, ये जो बेस है यहाँ से जो हम यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं मिड पॉइंट पे, ये इसकी स्लांट हाइट होगी। तो ये डिफरेंस है हाइट और स्लांट हाइट में। स्लांट हाइट होती है जो साइड है बेस की, उससे जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं और वो चोटी से मिल रहा है तो होती है स्लांट हाइट। और जब हम बेस के मिड पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं और वो चोटी से मिल रहा है, वो होगी उसकी हाइट। अब बात आती है Volume of Pyramid की। Pyramid का volume कैसे निकालेंगे, Volume of Pyramid. देखिए हमने कोन में भी देखा था, जो कोन है हमारा वो इस शेप में होता है। इसमें भी क्या है कि जो बेस से जो फेसेस बन रहे हैं वो एक पॉइंट पर जाके मिल रहे हैं, कॉर्नर पे मिल रहे हैं। तो इस जी जो इस तरह की शेप होती है उनका फॉर्मूला होता है one by three base area into height. अब यहाँ पे जो बेस था वो हमारा एक सर्कल था, तो सर्कल का एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो इसका फॉर्मूला बन गया था one by three pi r square h. ऐसे Pyramid में होगा one by three into base area into height. अब बेस एरिया क्या होगा वो डिपेंड करेगा बेस पे। अगर वो स्क्वायर है तो हम उसका एरिया निकाल लेंगे, अगर वो ट्रायंगल है तो उसका एरिया निकालेंगे, यानी बेस जो भी होगा उसका एरिया और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे हाइट से और वन बाय थ्री से, तो हो जाएगा volume of Pyramid. नेक्स्ट आता है lateral surface area of pyramid. Lateral surface area, अगर हम लेटरल surface area की बात कर रहे हैं तो देखिए अगर वो स्क्वायर है, मान लीजिए उसका जो बेस है वो स्क्वायर है इस तरह से, और उसके जो फेसेस होंगे वो इस तरह से बनेंगे, ट्रायंगल बनेगी। और लेटरल surface area का मतलब है कि जो उसके लेटरल फेसेस है, यानी जो ये चार ट्रायंगल्स हैं इनका एरिया, उसको हम अगर ऐड कर दें तो उसका लेटरल surface area निकल जाएगा। देखिए इसमें सब में क्या कॉमन है, स्लांट हाइट। यहाँ पर भी स्लांट हाइट होगी, यहाँ पर होगी, यहाँ पे भी होगी, और ये सारी सेम होंगी। और हमें ये भी पता है कि जो आइसोसेलेस ट्रायंगल होती है उसका फॉर्मूला होता है एरिया का one by two base into height. तो जो ये ट्रायंगल है इसमें जो हाइट है वो Pyramid की लेटरल हाइट है, तो उसे अगर हम एल से डिनोट करें, और जो बेस है वो Pyramid के बेस की एक साइड है, यानी इस ट्रायंगल, अगर हम इसको बी वन से डिनोट कर दें, इसको बी टू से डिनोट कर दें, इसको बी थ्री से, इसको बी फोर से, यानी सारी साइड्स को हम B one, B two, B three नाम दे दें, तो यहाँ पे जो एक ट्रायंगल है, ये बी वन वाले ट्रायंगल है, इसका एरिया क्या होगा, वन बाय टू, यहाँ लिखते हैं वन बाय टू बेस यानी बी वन, हाइट क्या होगी, यहाँ पे हम एल से डिनोट कर रहे हैं क्योंकि वो Pyramid की लेटरल हाइट है और जो ट्रायंगल है उसकी हाइट है, तो हम ले लेंगे यहाँ पे एल। तो ये हो गया इस वाले ट्रायंगल का एरिया। इसी तरह हम इसका लेंगे, उसमें क्या करेंगे हम, बेस है जो हमारा बी टू हो गया, हाइट हमारी सेम है। इसी तरह हम थर्ड वाले में करेंगे, बेस है जो हमारा वो बी थ्री हो गया, हाइट है जो हमारी सेम है। ऐसे ही हम नेक्स्ट में करेंगे वन बाय टू, बेस क्या हमारा बी फोर और हाइट क्या हो गई हमारी एल। अब जब हमने इन सबको ऐड किया तो यहाँ से हमारे पास एक तो कॉमन आएगा वन बाय टू और एक कॉमन आएगा एल, और अंदर क्या बचेगा हमारे पास B one, B two, B three और बी फोर। अब अगर हम ये देखें जो B one, B two, B three, B four है, ये बेस का पैरामीटर है, तो यानी लेटरल surface area क्या हुआ, one by two into L into base parameter.
तो इस तरह से हमें इसका लेटरल surface area मिल गया। अब जो एल है वो स्लांट हाइट होगी और जो बेस पैरामीटर है वो बेस पे डिपेंड करेगा। अगर ट्रायंगल है तो ट्रायंगल का पैरामीटर निकाल लेंगे, स्क्वायर है तो स्क्वायर का, रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल का। तो इस तरह से हमें इसका लेटरल surface area मिल गया, यानी one by two slant height into base perimeter. Next आता है total surface area. Total surface area क्या होगा, बस हमें लेटरल surface area में उसके बेस का एरिया ऐड कर देंगे तो हमें टोटल surface area मिल जाएगा, यानी base area into lateral surface area. तो ये होता है हमारा Pyramid का टोटल surface area. तो इस तरह अगर हमें स्लांट हाइट और हाइट हो और हमें जो बेस है उसकी sides वगैरह दी हो तो हम इजीली उसका volume भी निकाल सकते हैं, लेटरल surface area भी निकाल सकते हैं और टोटल surface area भी निकाल सकते हैं। तो आज की video में इतना ही। Thank you.